उसे निखारिये उसे बदलने की कोशिश मत कीजिए उस पर अफसोस मत कीजिए एना कि यार मेरी तो आवाज खराब है ऐसा कुछ नहीं आवाज का संगीत में रोल होता है लेकिन आवाज आपके हाथ में नहीं होती है आवाज इश्वर की देन है तो उस पर आप बस उसको अपनाई ही और उसे निखारिये जैसी भी है उसे निखारिये शरीर रंग रूप आकार ये इश्वर की देन है उसी तरह से आवाज ये भी इश्वर की देन है अगर नहीं भी इश्वर को मानते हो तो साइंस को तो मानते होगे कि साइंस ने ऐसा ही बनाया है भई ऐसे ही के आपको सिखाएंगे अभी डाउनलोड कीजिए संगीत धरा SPW और सीखिए संगीत प्रवावल्ड की पूरी फेकल्टी से संगीत यह कुछ बाते होगी प्रेकॉशन्स हो गए कब करना है क्या क्या तकनीके हैं वो खयाल रखना है वो मैंने आपको बता दिया है अब आते हैं कि रियाज में क्या करना है तो सबसे पहली चीज जो आपको ध्यान रखनी है शुरुवाती दौर वो है अपना पिछ पहचानना अपना पिछ पहचानना किसे कहते हैं अपने सुर को पहचानना अब सुर बहुत सारे होते हैं टोटल कहें तो बारह हसुर होते हैं जैसे बताओं तो यह बार हसुर हुए अगर इसे मैं और थोड़ा सा उंचे से वताऊं तो एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा ठीक है तेरवा जो सुर होता है वो पहले का डबल होता है जैसे कि सा यह पहला सुर है और सा यह तिरवा सुर है सा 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 सेम ही साउंड है वो बस उसकी फ्रिक्वेंसी डबल हो गई है तो सा और सा के बीच में जो है 12 सुर आपके रहते हैं तो इन 12 में से आपका पिच जो है वो क्या है वो डिसाइड करना पड़ता है तो According to vocal tone pitch decide होता है जैसे male जो voices होती है उनमें base होता है और treble जो है female voices का tone है ठीक है उमुमन ये मैं general बता रहा हूँ वरना exceptions में हो तो वो exceptions होते हैं कई male होते हैं जिनकी आवाज में base नहीं है और पतली आवाज है और कई females ऐसी हैं जिनकी आवाज में dumb है बारी पन है इला अरुन जी है जो आपने अगर नाम सुना आवीदा परवीन जो है उनकी आवाज देखे कितनी baseful है भारी आवाज है पंजाब की जो folk singers होती है जैसे कि नूरा सिस्टर्स है उनकी आवाज आवाज आप देखे अरजीत की आवाज में base है थोड़ा दम है पर जब थोड़ा छोटा था तब उतना दम नहीं था उतना base नहीं था तो उम्र अनुसार आपके शरीर अनुसार उपर वाला आपको जो आवाज दे रहा है उसको संभाल के रखिए उसे निखारिए उसे बदलने की कोशिश मत कीजी उस पर अफसोस मत कीजी यहना कियार मेरी तो आवाज खराब है ऐसा कुछ नहीं आवाज का संगीत में रोल होता है लेकिन आवाज आपके हाथ में नहीं होती है आवाज इश्वर की देन है तो उस पर आप बस उसको अपनाई ही और उसे निखारिए जैसी भी है उसे निखारिए शरीर रंग रूप आकार यह इश्वर की देन है उसी तरह से आवाज यह भी इश्वर की देन है अगर नहीं भी इश्वर को मानते हो तो साइंस को तो मानते होगे कि science ने ऐसा ही बनाया है भई ऐसे ही पैदा हुए थे अब इसे जबरदस्ती हम दवाईयां खागा के नहीं steroids ले लेके मैं अगर मोटा हो जाओ तो वो health पर health 1000 बनेगा वो अपना health पर असार आता है कि नहीं आता है उसका एक होता है natural आपकी body होती है उसके साथ आप कुछ experiment करो और एक है आप दवाईयां खाखा के उसको बदलने की कोशिश कर रहे हो ठीक है तो वो फर्क हो जाता है तो आवाज जैसी है मोटी पतली जैसी भी है ठीक है अब मर्दों के लिए या फिर ये कर लीजिए adult male और बाकी जितने मर्द हैं उपर वाले उससे उपर उनके लिए C sharp pitch होता है जैसे की साथ ये C sharp और female और छोटे बच्चों के लिए G sharp साथ ये दो pitch है ठीक है ये आप note कर लीजिए आप दौनों के लिए है हम आज की class में तो इतना detail नहीं हम discuss कर पाएंगे पर मैं next further classes में आपको detail बता दूँगा कि कैसे उन पर रियाज और करना है ठीक है पर आज हम अपना at least pitch पहचान सकते हैं और ये pitch आपको तानपूरे में मिल जाएगा हार्मोनिम में मिल जाएगा C sharp यानी पहली काली होता है अब यहाँ से एक एक दो तीन चार पांच यहाँ से पांच वा सोरियानी इस काली का प जो बनता है वो दृति के लिए होगा सा बोलके देखी दृति सा इस frequency को मैच कीजिए मैं आपकी voice के according मैं higher pitch में बोल रहा हूँ वरना यह सोर मैं अगर गाऊंगा तो वो सा यह बनता है मेरी vocal tone अनुसार लेकिन आप एक female हैं तो female को मैच करने के लिए मैं इसका सा आवाज को पतली करके उपर वाला बोल रहा हूँ आपको मैच करने में आसानी हो जाए कोशिश कीजिए पंचम लगाईए आपके father का जो पेच है उसका और वो आपका सा बनेगा लगाईए कोशिश कीजिए मैच करने की उसे अच्छा एक बार जो पेच आपके अंदर आ रहा है वो बाहर निकालीए फिर हम उस गाते रही है ठीक है गाते रहे गाते रहे थोड़ा रेगुलर गाईए और सीधा बैटके गईए ठीक है यह पांचवी काली है अब यहां से दो सुर हमको नीचे उतरना है सा सा गाईए ठीक है अब एक और सुर नीचे उतरना है सा यह बार ठीक है यह हमारा सुर है अब इसमें हो सकता है कि आपको थोड़ा नीचे प्रेशर लगाना पड़े ठीक है देखिए हर आवाज अलग है तो हर pitch अलग है आप A sharp से भी कर सकते हैं पांच भी से भी कर सकते हैं इसमें कोई गलत बात नहीं होगी आपकी voice की according वो आपका pitch बन सकता है लेकिन तब भी हमें pitches की knowledge होनी चाहिए यह समझ आना चाहिए ठीक है तो पांच भी से भी किया जा मेरे ख्याल से आपको रियाज क्या होता है कब करना होता है कैसे करना है उस पर हम बाद में बात करेंगे हां कैसे करने पर भी हमने थोड़ी बहुत डिसकस कर लिया क्या करना होता है रियाज में उस पर हम further classes में बात करेंगे ठीक है उसके precautions हो गए उसके pros हो गए उसके cons हो ग पर उसके लिए एक गंटा थोड़ा सा कम है ठीक है तो उस पर हम आगे और चर्चा करेंगे ठीक है तो तब तक के लिए ख्याल रखेंगे और ले ताल का अभ्यास करते रहेगा नेक्स क्लास में वह आप से सुनूंगा मैं ठीक है